नमस्ते, अभिवादन आपका है Innocent Investor के इस नए वीडियो में आपके लिए डिस्क्लेमर। बाजार आज धूम धड़ाका करके खुली, धूम धड़ाका करके क्लोजिंग दी है, बहुत बेहतरीन क्लोजिंग है आज हमारी लगातार दूसरे दिन। आज की कैंडल तो छोटी दिख रही है, लेकिन जो इसमें गैप बना है वो हमारे लिए बहुत पॉजिटिविटी आज दिया। क्यों? क्योंकि ढेर सारे स्टॉप लॉसेस कटे हैं उसके अंदर और हमारे लिए एक बड़ा सपोर्ट बन गया, चाहे वो गैप का हो चाहे वो पंद्रह हज़ार के लेवल का हो। पंद्रह हज़ार के लेवल को पार करना आसान नहीं था, हम कई बार कोशिश कर चुके थे। अगर आप देखना चाहो तो हम एक बार यहाँ पर कोशिश किए, दोबारा यहाँ पर, तीसरी बार यहाँ पर और चौथी बार मैंने आपको बार बार बोला है कि एक ही लेवल पे कोई स्टॉक बार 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 आ रहा है तो ये लेवल कमज़ोर हो जाता है। खैर, इस कमज़ोरी का फ़ायदा अलग लेवल से उठाया गया, इसको तोड़ा ऐसे गया कि उसको पता भी नहीं चला, हवा हवाई बातें हो गई, गैप बन गया। खैर, गैप बन गया, उसका सबसे बड़ा कारण था ग्लोबल मार्केट्स की तरफ से। ग्लोबल मार्केट्स ने हमको वो कॉन्फिडेंस दिया जो हमको चाहिए था और पंद्रह हज़ार के लेवल को तोड़ना आसान तो ऐसे था नहीं, लेकिन हमने तोड़ के दिखाया और बहुत ही बेहतरीन आ, हमको आज क्लोजिंग भी मिली है। अगर हम नॉर्मल बेस पे बात करें तो हमारी एक्सपेक्टेशन के मुताबिक बाज़ार बिल्कुल भी नहीं चली आज। आज हमने जो सोचा था कि बाज़ार फ्लैट खुल के थोड़ा सा सेलिंग प्रेशर पाएगी क्योंकि ऊपर के लेवल पे रेजिस्टेंस होगा, उस चीज़ को बाज़ार ने पॉजिटिव वे में बना लिया। कैसे? मैंने आपको बोला है कि अगर यहाँ पर बाज़ार खड़ी है और यहाँ पर हमको कोई ट्रेड लेना है तो कोशिश करेंगे हम सेल ऑन राइज की ऊपर जाए, हमारे पास रेजिस्टेंस है और हम यहाँ पर शॉर्ट कर दें। लेकिन दूसरा केस सिनेरियो क्या हो गया, बाजार खुल इसके ऊपर गई। अब हमारे पास तो बाई ऑन डिप्स की रणनीति होनी चाहिए। मैं आपको इस चीज़ के लिए अपडेट नहीं कर पाया, उसके लिए माफ़ी। खैर, आप उसको अपने हिसाब से एडजस्ट किए होगे, इतने ऊपर की बाजार में आपको बाइंग साइड के ट्रेड वैसे भी अवॉइड करने चाहिए थे। खैर, आप सोचो कि इतने ऊपर बाजार खुली है, आप यहाँ पर बाइंग जाओगे तो आपको तकलीफ होगी ही होगी। यहाँ पर आपके लिए बेस्ट केस सिनेरियो क्या था, आप अपनी होल्डिंग्स पे कुछ डिसीजन लो। खैर, निफ्टी ट्रेडर पैटर्न की बात करेंगे उससे पहले हम आपको बता दें, हमारी एक्सपेक्टेशन के मुताबिक बाजार आज बिल्कुल भी नहीं चली, बस यही था पॉजिटिविटी झलक रही थी, वो हमको ऑन पेपर दिखाई भी दे रही है और बढ़िया बाजार की क्लोजिंग भी हुई है। यहाँ पर इन्वेस्टर्स की मौज है, ट्रेडर्स को क्या कष्ट हुआ उसको हम समझेंगे। चलिए निफ्ट ट्रेडर वालों की बात कर लेते हैं। तीन मिनट की कैंडल पे हमको मिल जाता है बाई सिग्नल, और फिर से मैं वही बात कहूँगा कि हमको बाई साइड का ट्रेड आज के लिए अवॉइड करना चाहिए था। हमने ट्रेड लिया, क्यों? क्योंकि हमको पैटर्न फॉलो करना है और क्योंकि पैटर्न हमको प्रॉफिटेबल बना के रखा हुआ है तो हम पैटर्न पे ही चलेंगे, भले वो हमको कुछ भी बताए, इतना ऊपर आकर भी बोलेगा खरीदो तो हम खरीदेंगे, और वो कहीं गलत नहीं था, बस हमारे स्टॉप लॉसेस ना गए होते। ठीक है, तीन मिनट की कैंडल पे हमको बाई सिग्नल मिलता है और उसके बाद जो निफ्टी है वो हमारे पक्ष में बाईस रुपये के आसपास, बाईस पॉइंट के आसपास जाती है। मैं निफ्टी फ्यूचर्स का चार्ट लगा लेता हूँ, आप यहाँ पर जाकर कैलकुलेशन करोगे तो जहाँ पर हमको बाई सिग्नल मिला वहाँ से निफ्टी बाईस पॉइंट ऊपर गई। हम पच्चीस परसेंट, पच्चीस रुपये से पच्चीस पॉइंट से पैंतीस पॉइंट के आसपास का टारगेट लेते हैं। ये हमारा पर्सनल ओपिनियन होता है कि हमको एग्जिट कहाँ पर करना है, जिस हिसाब से हम टारगेट लेते हैं उस हिसाब से हमारा स्टॉप लॉस भी होता है। और इसके सिनारियो में मैंने आपको बोला है कि अगर आपका टारगेट ना हिट हो तो आपको कॉस्ट पे एग्जिट करना है। हमको बाई सिग्नल मिलता है, टारगेट के पास जाता है और जब पाँच सात पॉइंट से कोई टारगेट चूक जाता है तो तकलीफ सबको होती है, लेकिन आपको यहाँ पर कॉस्ट पे एग्जिट करना पड़ करना पड़ा और ये मजबूरी हमारी, हमें ऐसे दिन देखने ही पड़ेंगे। देखो इतना ऊपर हमको पैटर्न हमारा सिग्नल देता बाई का, हम अगर अपना कॉमन सेंस लगाते थे हम कहते नहीं भाई हम बाई साइड का ट्रेड तो नहीं लेंगे, हम शॉर्ट साइड भले जा सकते हैं अगर हमको सिग्नल मिल जाता है तो। ठीक, सिग्नल अलग लेवल पे मिलता है, आपको पता है। अब 10 मिनट की कैंडल पे तो हमारा क्लियर स्टॉप लॉस था, हम यहाँ पर किसी तरीके से भी खुद को बचा नहीं सकते थे क्योंकि यहाँ पर भी हमको मिलता है बाई सिग्नल और उसके बाद यहाँ पर स्टॉप लॉस हिट हो जाता है, भले निफ्टी जो है वो उसके ऊपर काफ़ी चली जाती है। ठीक, और अल्टीमेटली अगर निफ्टी ये डिप ना ली होती तो हमको सारे टारगेट भी मिल जाते, लेकिन हम कुछ कर सकते हैं क्या? नहीं। लगातार तीन दिनों के बेहतरीन प्रॉफिट्स के बाद आज हमारा दिन लॉस वाला है और ये लॉस छोटा ही है क्योंकि एक जगह पे हमने कॉस्ट पे एग्जिट किया है और एक जगह पे स्टॉप लॉस पे एग्जिट किया है। ठीक, तो ऐसे दिनों के लिए हमें हमें हमेशा तैयार रहना चाहिए। इसीलिए मैं कहता हूँ जिस दिन आपका प्रॉफिट हो उस दिन का 50% जो प्रॉफिट है उसको आप मार्जिन मनी के तौर पे अलग निकाल दिया करो, ऐसे भी बुरे दिन हमको देखने पड़ सकते हैं। एंड ऑफ कोर्स मैं TRADING में कहता हूँ 22 में से अगर आप पाँच दिन भी बढ़िया नेट नेट प्रॉफिट में रह गए तो वो बहुत बड़ा हैंडसम गेन होगा आपके अस्सी पचासी हज़ार के इन्वेस्टमेंट पे, जो कि निफ्टी फ्यूचर्स में TRADING में लगता है। तो चलिए, निफ्टी ट्रेडर पैटर्न वालों का दिन आज अच्छा नहीं गया तो इंट्राडे वालों का दिन कैसा गया वो इंट्राडे वाली वीडियो में बताएंगे। उससे पहले आपको कुछ स्टॉक्स का हालचाल बता देते हैं। हिंदुस्तान जिंक भाई साहब दस परसेंट के आसपास ये स्टॉक ऊपर क्लोजिंग दिया है, धूम धड़ाका, बहुत मजे आए हैं यहाँ पर। वॉल्यूम देख रहे हैं, नीचे वॉल्यूम देखिए क्या कमाल हो रहा है, मतलब कुछ भी हो रहा है, स्टॉक मार्केट इसी को कहते हैं। एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक लगातार गिरावट थी, आज यहाँ पर भी आपको बढ़िया पॉजिटिव मोमेंटम दिखाई दिया। काफ़ी दिनों बाद काफ़ी लोग यहाँ पर फंसे पड़े थे तो उनको एक मौका मिल रहा है निकलने का, वो भी निकले। बर्गर किंग भाई साहब इज़ माई ट्रिप पे मैंने एक छोटी सी वीडियो डाली है, जाकर देखिएगा। बर्गर किंग भी आज फॉर्म में था, 10-11% आसपास के ऊपर ट्रेड कर रहा था। इंट्राडे के दौरान क्लोजिंग जो है वो 9% के आसपास दिया है। काफ़ी दिनों बाद इनका मन किया है चलने का, देखते हैं चल पाते हैं या नहीं। रिजल्ट वगैरह की उम्मीद अब देखते हैं किस बेस पे आती है। वेक्टर फूड की बात करेंगे, हाँ, होली पोर्टफोलियो का स्टॉक और धूम धड़ाका मचा रहा है ये काफ़ी दिनों से, बहुत बेहतरीन रिजल्ट आने की उम्मीदें हैं क्या? देखो अगर सब कुछ नॉर्मल हो गया, नॉर्मलेंसी की तरफ लौट आई सारी चीज़ें, तो ये स्टॉक मुझे मतलब अगर मैं मुझे अभी 10 स्टॉक सेलेक्ट करने हो तो मैं वेक्टर फूड को लॉन्ग टर्म के लिए नहीं, मतलब 5-7 साल के लिए, जहां पर आपको लगे कि ये स्टॉक कुछ कर सकता है, कुछ कमाल कर सकता है, तो मैं वेक्टर फूड को उसमें शामिल करूंगा। इसीलिए मैंने आपको होली पोर्टफोलियो में इस स्टॉक को दिया है। इससे पहले भी हमने इसको कई बार आपको मतलब एक बार के लिए बोला है कि जब भी यहाँ पर रिजल्ट आए, कोई डिप मिले तो खरीदारी करने की कोशिश करनी चाहिए। सही समय टाइमिंग कैसे की जाती है उसके लिए मैंने आपको चीज़ें समझाई हुई हैं। वॉल्यूम लगभग लगभग खत्म हो जाता है, लेकिन आज का वॉल्यूम इस दिन के वॉल्यूम के आसपास हुआ है, जो कि अभी हमको पॉजिटिविटी का ही इशारा दे रहा है। कुछ खास यहाँ पर ट्रैप बन नहीं रहा है क्योंकि ऐसी रेड कैंडल भी बहुत छोटा सा ही बना पा रही है नीचे असर। और इस चीज़ को अगर आप एनालाइज करना चाहते हो तो जाकर देखो हमारी कैंडल स्टिक वाली वीडियो, तब आप समझ पाओगे कि हमने लगभग लगभग 30 मार्च के आसपास इसको लोज के आसपास कैसे पकड़ा था। और लोज की ही बात करें तो एक स्टॉक जहां पर आपको मैं प्रॉफिट बुकिंग की सलाह दे रहा हूं, ये स्टॉक है हैटसन एग्रो। ये स्टॉक अपने हाइज के आसपास, ऑल टाइम हाइज के आसपास वापस आ चुका है। और आपको मैं बताऊं तो लगभग लगभग हमने 30 मार्च के आसपास, जी हाँ 26 मार्च के आसपास आपको ये स्टॉक, जी हाँ 26 मार्च के आसपास हमने आपको बाइंग की सलाह दी थी। क्यों दी थी आप जाकर चेक करो होली पोर्टफोलियो वाली वीडियो, आपको बातें समझ में आएंगी। यहाँ पर जितने लोग भी हैं 25% का प्रॉफिट मिल रहा है, एग्जिट कर जाओ अगर आप एडिशनल रिस्क नहीं लेना चाहते। बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, मैं फिर से कह रहा हूँ, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि ये स्टॉक, ये जो 885 का लेवल है, इसको तोड़ के ऊपर जाएगा। आपके लिए बेस्ट केस सिनारियो क्या होगा जो मैं करने वाला हूँ, मेरा स्टॉप लॉस रहेगा 855 रुपये का, ठीक। अगर ये 855 रुपये वापस आ जाता है तो मैं वहाँ पर एग्जिट कर जाऊँगा, अदरवाइज मैं इस ट्रेड में बना रहूँगा। बहुत ज़्यादा चांसेस है कि ये इसको तोड़े और पाँच सात दस परसेंट का और बढ़िया हमको पॉजिटिव मोमेंटम मिल जाए। बाकी जिनको कोई भी रिस्क नहीं लेना है वो यहाँ पर एग्जिट ले सकते हैं अगले ट्रेडिंग सेशन में। ये तो हो गई पोर्टफोलियो की बात। अब बात करते हैं स्टॉक्स की, टॉप इंडेक्सेस की, मूवर्स की। तो भाई साहब निफ्टी में आज धमाका कर रहे थे, मतलब वही है ना कि जिनसे उम्मीद नहीं होती वो करके दिखाते हैं। आज देख लीजिए Ashok Leyland, Bajaj auto, Mahindra and Mahindra, ये सब चल रहे हैं। tata motors भी ऐसा नहीं, नहीं चल रहा, वो भी चल रहा है। तो धूम धड़ाका हमको देखने को मिला है। 5% Mahindra and Mahindra, Bajaj auto 5%, Titan 5%, Bajaj finance साढ़े चार पौने पाँच परसेंट, अदानी पोर्ट साढ़े तीन परसेंट। गिरावट वाले भी स्टॉक्स थे आज। भारतीय एयरटेल रिजल्ट के बाद कॉन्फिडेंस टूटा है, इस पर बहुत जल्द एक वीडियो आएगी क्या इसको हमको खरीदना चाहिए, क्योंकि मैंने आपको इसको खरीदने की रिकमेंडेशन भी दी थी 520 के आसपास। Let's hope for the best की हाँ, वो लेवल ना आए, बाकी हम आपके लिए इस पे वीडियो जरूर बनाएंगे। ITC भाई साहब ऊपर गए थे, लौट के फिर वापस अपने घर आ गए, तो इनका चलने का मन कर नहीं रहा है। कोल इंडिया, ये भी स्टॉक आज गिरावट, लगातार मोमेंटम आ गया था, तो इसलिए आज मतलब होता है ना सस्ते स्टॉक्स में थोड़ी सी गिरावट हमको देखने को मिली। इंडेक्सेस की बात करें तो निफ्टी फिफ्टी सवा परसेंट ऊपर है, निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी सवा परसेंट ऊपर है, लेकिन निफ्टी मिड कैप फिफ्टी दो परसेंट ऊपर है। और सबसे ज़्यादा श्रेय अगर किसी को जाता है तो ASHOK LEYLAND को। जी हाँ, ASHOK LEYLAND, इसने बहुत मदद की निफ्टी की। बाकी Concor, AU small finance bank, Cummins India, ये सब स्टॉक्स भी बढ़िया मोमेंटम पॉजिटिव साइड के दिखा रहे थे। आज सरकारी बैंक नहीं चल रहे थे, चाहे बैंक ऑफ इंडिया हो गया, यूनियन बैंक, केनरा बैंक, ये सब नेगेटिव सिग्नल दे रहे थे। बाकी आप अगर ओवरऑल सिनारियो में देखोगे तो इनका वेटेज कम है, इसलिए ये, आ, इंडेक्स को नीचे नहीं खींच पाए। निफ्टी बैंक भी सवा परसेंट के आसपास ऊपर था, जहाँ पर सबसे बेहतरीन परफॉर्मेंस AU small finance bank ने ही दी है। फेडरल बैंक हमारा चहेता बैंक सवा तीन परसेंट के आसपास की पॉजिटिव क्लोजिंग, बंधन बैंक ढाई परसेंट के आसपास की पॉजिटिव क्लोजिंग। जी हाँ, HDFC bank भी उतना ही, इंडसइंड बैंक भी लगभग दो परसेंट ऊपर क्लोज हुआ है। सरकारी बैंक ही आज फ्लैट या नेगेटिव ट्रेड किए हैं। फाइनेंशियल सर्विसेज में आज अगर आप देखोगे तो फिर से आ, जो इंश्योरेंस, लाइफ इंश्योरेंस वाले स्टॉक्स थे वो नहीं चले। बाकी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया भी आज नेगेटिव ट्रेड कर रहा था। अन्य जो फाइनेंस सेक्टर के स्टॉक्स थे वो बढ़िया परफॉर्म कर रहे थे। निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी की अगर बात करें तो यहाँ पर डीमार्ट, कुछ ब्रोकरेज हाउसेस जो है यहाँ पर टारगेट कट कर रहे थे और उनको जवाब मिल गया, भाई साहब हमारा टारगेट कट करो तो हम और तेज भागेंगे। छः परसेंट के आसपास धमाकेदार तेजी, डीमार्ट बहुत बेहतरीन मोमेंटम दिखाया है।
हिंदुस्तान पेट्रोलियम ये तो चलने का मतलब अब अब रुकना नहीं है इसको, ये ऐसा बोल रहा है। जुबिलियन फूड वही बेक्टर फूड वाला हाल है। हाँ, जो अपना बर्गर किंग, जी हाँ Burger King, Jubilant food, Bector food, ये सब धूम मचा रहे हैं फूड, मतलब अब सबको खाना खाना है क्योंकि कोरोना जो है वो कम हो रहा है। अदानी ट्रांसमिशन और अदानी ग्रीन ये पाँच पाँच परसेंट ऊपर क्लोजिंग दिए हैं। गिरावट में वही गोदरेज कंज्यूमर प्रोडक्ट्स ये बहुत ऊपर चला गया था, इसलिए मैंने आपको बोला भी था कि यहाँ पर जो हो रहा है वो बस शॉर्ट कवरिंग ही है, इतना थोड़ी कोई स्टॉक भाग जाता है। टॉरेंट फार्मा डेढ़ परसेंट के आसपास की गिरावट दिखाया, एबट इंडिया भी गिरा है सवा परसेंट के आसपास, एल्केम लेबोरेटरीज और सीमेंस ये स्टॉक्स थे जो नहीं मोमेंटम दिखा पाए आज, नेगेटिव साइड का ट्रेड दिए हैं। तो भाई आज निफ्टी ट्रेडर पैटर्न वालों के लिए दिन अच्छा नहीं गया, लेकिन हमने पिछले तीन दिन बहुत बेहतरीन प्रॉफिट्स जनरेट किए थे। और इंट्राडे TRADING की यही खूबी है कि आप यहाँ पर डेली डेली प्रॉफिटेबल हो नहीं सकते हो। तो जिनको भी ज्वाइन करना हो तो वो थोड़ा सा ध्यान देकर पिछली वीडियोज़ को भी देख लेंगे, क्योंकि आपको सिंपली पता होना चाहिए कि आप लगभग कितने दिन प्रॉफिट में रह सकते हो, लगभग कितने दिन लॉस में रह सकते हो, लगभग कितने दिन आप नेट नेट रहोगे। जो मैंने एक्सपीरियंस किया है तो हमारे प्रॉफिट वाले डेज रहते हैं सात आठ, हमारे लॉस वाले डेज रहते हैं पाँच से सात, ठीक है, और हमारे नेट टू नेट जो हम फ्लैट डेज रहते हैं वो भी पाँच छः रह जाते हैं। अब आप सोचोगे कि यहाँ पर हम प्रॉफिट कहाँ पर पाएंगे, क्योंकि जब हम प्रॉफिट पाते हैं तो वो धूम धड़ाके वाले पाते हैं, रिस्क रिवार्ड रेशियो हम मैनेज करते हैं। जो फ्लैट वाले डेज रहते हैं इस दिन हमारे जेब से कुछ नहीं जाता, और जो लॉस वाले डेज रहते हैं इस दिन भी हमारे जो दूसरा ट्रेड होता है जहाँ पर हम कॉस्ट प्लस समथिंग गेन करते हैं तो वो हमारा थोड़ा सा रिकवरी कर देते हैं। जैसे कि जब लॉस होगा हमारा, हमारा पंद्रह सौ से सोलह सौ का लॉस होगा, हमारा जब प्रॉफिट होगा हम तीन हज़ार तक भी प्रॉफिट जनरेट कर लेते हैं, ठीक। तो अब आप सोच सकते हो कि हम जब प्रॉफिट वाले डेज में जा रहे हैं तीन हज़ार, लॉस वाले डेज में जा रहे हैं तो पंद्रह सौ सोलह सौ, तो आप रिस्क रिवार्ड रेशियो समझ रहे हो। फ्लैट वाले दिन हमें कुछ गंवाना नहीं है। तो यही सब चीज़ें ओवरऑल कंबाइन होकर के निफ्टी ट्रेडर पैटर्न को आपके लिए बेहतरीन बनाती हैं। बाकी अगर आप फ्यूचर्स में अलग लेवल्स पे ट्रेड लेवल पे TRADING करते हो, जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ कि आज इतने ऊपर बाजार खुलने के बाद कोई कॉन्फिडेंस में आ ही नहीं सकता बाइंग करने के। अगर आप ये कॉमन सेंस सिर्फ यूज़ करते तो निफ्टी ट्रेडर पैटर्न को बोलते भैया आज हम आपकी बात नहीं मानेंगे, आज हम जो है वो कोई ट्रेड नहीं लेंगे, या फिर अगर आप सेल सिग्नल दोगे तो हम ट्रेड ले लेंगे। और इतना ऊपर खुलने के बाद ऑफकोर्स ये बात है कि हमको एक बार के लिए ट्रेड अवॉइड करना चाहिए था, लेकिन मैंने आपके लिए कैलकुलेशन की है और हम आज लॉस में हैं। तो जिनको जिनको लॉस हुआ है बुरा मानने की ज़रूरत नहीं है, सारी चीज़ें अंडर कंट्रोल आएंगी, हमारे सामने ही आएंगी, आपके सामने ही आएंगी। बस बने रहिएगा हमारे साथ, हम मिलेंगे फिर से। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत आभार। आज का दिन बहुत बेहतरीन फिर से गया है, लेकिन अब देखते हैं आगे ग्लोबल मार्केट्स का सिनेरियो कैसा होता है, क्या पंद्रह हज़ार का लेवल निफ्टी बचा पाएगी, ये सब जानने के लिए हम मिलेंगे कल की बाजार वाली वीडियो में। अभी के लिए इतना ही, मिलेंगे फिर से, नमस्कार।